Hello and welcome everyone, the online Guru में मैं SUNIL SHARMA आप सभी का स्वागत करता हूं। आज का ये सेशन उन सभी के लिए है जो राष्ट्रीय Military स्कूल का एंट्रेंस एग्ज़ाम दे रहे हैं। आप सभी को पता है आपका एग्ज़ाम सेवनटीन्थ ऑफ दिसंबर 2023 के दिन है, या फिर अगर आप Sainik School का एंट्रेंस एग्ज़ाम दे रहे हैं तो आप ये भी जानते हैं कि Sainik School का जो एंट्रेंस एग्ज़ाम है वो ट्वेंटी फर्स्ट ऑफ जनवरी 2024 के दिन होने वाला है, या फिर लॉन्ग टर्म में आप अभी RIMC का जून अटेम्प्ट देने वाले हैं 2024 में, तो इन सभी में आपको पता है जनरल नॉलेज रिलेटेड क्वेश्चंस पूछे जाते हैं और जनरल नॉलेज में Current Affairs रिलेटेड क्वेश्चंस आज हम कवर करेंगे, वो भी 2023 के, और स्पेसिफिकली Sports से रिलेटेड क्वेश्चंस को यहाँ पे हम लोग कवर अप करने वाले हैं। सो, ऐसे ही रेगुलर सेशंस मैं आप लोगों के लिए लेकर आता हूँ। इन सभी को देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस कीजिएगा ताकि टाइमली आपको नोटिफिकेशन मिल सके। और अगर आप हमारे साथ जुड़कर Online Classes के थ्रू प्रिपेयर करना चाहते हैं तो double seven three seven six five three four six eight पर आप मुझसे कांटेक्ट कर सकते हैं। तो चलिए आज के सेशन को शुरू करते हैं और सबसे इम्पॉर्टेंट टॉपिक पे आएंगे Sports में, आईसीसी का मेंस क्रिकेट वर्ल्ड कप 2023। तो देखिए रिसेंटली थर्टीन्थ ऑफ एडिशन जो था मेंस क्रिकेट वर्ल्ड कप का ऑर्गेनाइज किया गया था और आप सभी जानते हैं कि इसका होस्ट इंडिया था। तो याद रखना है thirteenth edition of ICC men's cricket world cup 2023 किसने होस्ट किया? इंडिया ने होस्ट किया था। ये मैचेस फिफ्थ ऑफ अक्टूबर से लेके नाइनटीन्थ ऑफ नवंबर तक चले थे। इन डेट्स को अगर आप अवॉइड करें तो भी कोई दिक्कत नहीं। फाइनल मैच डेफिनेटली आप सभी ने देखा होगा और बताने की ज़रूरत नहीं है कि फाइनल मैच इंडिया और ऑस्ट्रेलिया के बीच में खेला गया था एट नरेंद्र मोदी स्टेडियम, जो कहाँ पे है? गुजरात में है। फाइनल मैच में क्या हुआ, ऑस्ट्रेलिया जो है वो जीत जाती है वर्ल्ड कप को by 3 wicket and 16 balls remaining में ही ये जीत जाते हैं। तो ओवरऑल आपको क्या याद रखना है, thirteenth edition of ICC men's cricket world cup 2023 के विनर कौन है, तो आपका आंसर हो जाएगा ऑस्ट्रेलिया। नेक्स्ट थिंग आपको यहाँ पे याद रखना है, जो फाइनल मैच था उसमें मैन ऑफ द मैच का अवार्ड किसको दिया गया, तो ट्रेविस हेड को मैन ऑफ द मैच का अवार्ड यहाँ पे दिया गया था। एंड विराट कोहली को प्लेयर ऑफ द टूर्नामेंट का अवार्ड दिया गया। ठीक है, विराट कोहली को प्लेयर ऑफ द टूर्नामेंट का यहाँ पे अवार्ड दिया गया था क्योंकि इन्होंने 11 इनिंग्स में 765 रन्स जो है वो स्कोर किए थे, जो कि इस इनिंग्स में बहुत अच्छा स्कोर माना जाएगा।
अब इतना ही नहीं, अपकमिंग इवेंट पे भी कई बार क्वेश्चन पूछे जाते हैं, तो याद रखिएगा जो फोर्टीन्थ एडिशन होगा वो साउथ अफ्रीका और जिम्बाब्वे जो है वो मिलकर होस्ट करने वाला है 2027 में। तो थर्टीन्थ एडिशन 2023 इंडिया में, fourteenth edition South Africa and Zimbabwe में 2027 में ऑर्गेनाइज किया जाएगा। अब अगर हम लोग बात करें ग्रैंड स्लैम के बारे में, तो देखिए ग्रैंड स्लैम टूर्नामेंट जो होता है वो बेसिकली किससे रिलेटेड टूर्नामेंट होता है, तो आपको याद होगा कि ये टूर्नामेंट जो है वो टेनिस रिलेटेड टूर्नामेंट के रूप में जाने जाते हैं और इनके चार वेरियस टाइप्स हैं। कौन-कौन से टाइप हैं? तो पहला होता है ऑस्ट्रेलियन ओपन जो कि हार्ड कोर्ट पे खेला जाता है। दूसरा यहाँ पे होता है आपके पास फ्रेंच ओपन जो बेसिकली रोनाल्ड गैरोस के रूप में जाना जाता है और क्ले कोर्ट पे खेला जाता है। एंड थर्ड होगा आपके सामने विंबलडन जिसको कि हम लोग यहाँ पे यूके ओपन के रूप में जानते हैं। ठीक है, ये यूके ओपन के रूप में जाना जाता है। इमेज की वजह से यहाँ पे ये, अ, थोड़ा सा विजिबल कम हो रहा है। एंड लास्ट है यूएस ओपन जो अगस्त में होता है और हार्ड कोर्ट में ये यहाँ पे खेला जाता है। तो क्या क्या याद रखेंगे, ग्रैंड स्लैम जो है वो टेनिस से रिलेटेड इवेंट है, टेनिस से रिलेटेड इवेंट है। चार डिफरेंट टाइप के होते हैं। पहला है ऑस्ट्रेलियन ओपन, यहाँ पे जो हार्ड कोर्ट पे खेला जाता है। दूसरा है रोलैंड गैरोस जो बेसिकली फ्रांस में ऑर्गेनाइज किया जाता है, तो इसको फ्रेंच ओपन भी कहते हैं। थर्ड विंबलडन है यहाँ पे, तो विंबलडन को यूके ओपन भी कहा जाता है। एंड फोर्थ में आपके पास जो है वो यूएस ओपन है जो हार्ड कोर्ट पे खेला जाता है। तो इन चारों के टाइप्स को आप याद रखेंगे। एंड इसके बाद सारे टाइप्स में जो विनर हैं वो कई बार आपके एग्जाम में पूछे जाते हैं। जैसे अगर मैं बात करूं यूएस ओपन 2023 की, तो देखो 5 इवेंट थे जिनमें से मेंस सिंगल टूर्नामेंट जो है वो नोवाक जोकोविक ने जीत लिया है। नोवाक जोकोविक सर्बिया के हैं और ये ट्वेंटी फोर्थ टाइटल है इनका, मतलब मोस्ट, अ, प्रोमिनेंट प्लेयर के रूप में ये जाने जाते हैं। तो क्या याद रखना है, यूएस ओपन का मेंस सिंगल किसने जीता? नोवाक जोकोविक ने जीता। और इन्होंने किसको हराया? तो डैनियल मेदवेदेव को हराया था। अब रनर अप के नाम अगर आप थोड़ा सा नहीं भी याद रखेंगे तो भी आपका काम हो जाएगा। ठीक है, मेनली क्या याद रखना है, विनर्स के नाम आपको याद रख लेने हैं। Next thing, women's single Coco Gauff USA की है, इन्होंने जीता। मेंस डबल जोई सैल्सबरी और राजीव राम ने यहाँ पे जीता है। Rajeev Ram Indian origin person है लेकिन यूएसए में सेटल्ड हैं, तो यूएस के तरफ से वो खेलते हैं। तो मेंस डबल में इन दोनों ने जीता है। और इन्होंने किनको हराया? तो रोहन बोपन्ना जो इंडिया से खेलते हैं और मैथ्यू एबडन जो ऑस्ट्रेलिया से हैं, इनके ग्रुप को इन्होंने हराया है।
वुमेन्स डबल में एरिन रॉटलिफ न्यूजीलैंड से है एंड गैब्रियला डेब्रोस्की यहाँ पे जीती हैं, जबकि मिक्स डबल में Anna Daniela and Harry Hailey Avero यहाँ पे जीत गई हैं। अब मैं जानता हूँ कि आप सभी के लिए ये नेम्स थोड़े से अटपटे होंगे, तो इनमें से मैं आपको सजेस्ट करूंगा जो सबसे ज़्यादा इम्पॉर्टेंटली पूछा जाता है, मेंस सिंगल पूछा जाता है, जो कि नोवाक जोकोविक ने यहाँ पे जीता है, तो इन्हें तो आप एटलीस्ट एंड एटलीस्ट याद करके रखिएगा। बाकी भी अगर आप याद कर सकें तो आपके लिए बेटर ऑप्शन है। सेम एज बात करूंगा मैं फ्रेंच ओपन की, तो देखो फ्रेंच ओपन में मेंस सिंगल वापस से नोवाक जोकोविक यहाँ पे जीत चुके हैं, ठीक है। एंड यहाँ पे वुमेन सिंगल भी इम्पॉर्टेंट है, ईगा स्वाइटेक, ठीक है, ईगा स्वाइटेक, इन दोनों ने इसे जीता है। तो मेंस सिंगल में नोवाक जोकोविक और वुमेन सिंगल के अंदर ईगा स्वाइटेक यहाँ पे आपका आंसर हो जाएंगी। नेक्स्ट थिंग जो आपको यहाँ पे याद रखना है, मेंस डबल्स में Ivan Dodig and Austin Krajicek, women's double में हैसी सुविन एंड वैंग जियू, जबकि मिक्स डबल में मियू कोता एंड टिम पुट्स जो है वो यहाँ पे जीते हैं। इनमें से भी मैं अगर आपको सजेस्ट करूं कि फ्रेंच ओपन्स में at least men's single and women single तो आप डेफिनेटली यहाँ पे याद रखिएगा, आपको एग्जाम में हेल्प करेगा। नेक्स्ट बात करूंगा यहाँ पे ऑस्ट्रेलियन ओपन 2023 की। ऑस्ट्रेलियन ओपन में मेंस सिंगल वापस से देखो नोवाक जोकोविक इसे जीत गए हैं, जबकि वुमेन सिंगल जो है वो अरियाना सेबलेंका ने जीता है। तो अगेन ये दोनों आपके लिए इंपॉर्टेंट हो जाएंगे, मोस्ट इंपॉर्टेंटली आप इन्हें याद रखेंगे। नेक्स्ट बात करता हूं मेंस डबल की, तो जे कुबलर और आर हिजिकाता ने इसे जीता है, जबकि वुमेन्स डबल जो है बारबेरा क्रेजिकोवा और कर्टीना सिनियाकोवा ने जीता है, जो कि दोनों ही चेक रिपब्लिक से बिलोंग करती है और ये न्यूज़ में बहुत ज़्यादा रही थी। तो ऑस्ट्रेलियन ओपन का वुमेन्स डबल भी आप डेफिनेटली याद कीजिएगा। एंड मिक्स डबल्स की बात करें तो Luisa Stefani and Rafael Matos ने इसे जीता है। तो मेनली मेनली आप ऑस्ट्रेलियन ओपन में men single, women single and women's doubles को डेफिनेटली याद कीजिएगा। एंड लास्ट अब विम्बलडन्स की बात कर लेते हैं। विम्बलडन्स में मेंस सिंगल जो है वो कार्लोस अल्कराज ने जीत लिया है, इंपॉर्टेंट है। तो बाकी सभी में डेनियल मेडवेडेव और नोवाक जोकोविक आपको देखने को मिल रहे थे, यहाँ पे आपको देखने को मिलेगा कि कार्लोस अल्कराज जीते हैं, तो ये और इम्पॉर्टेंट हो जाता है कि नोवाक जोकोविक को इन्होंने हराया है।
एंड वुमेन सिंगल में एम वोंद्रोसोवा ने यहाँ पे जीता है, जबकि मेंस एंड वुमेन्स डबल में यानी कि mixed men's and women's double में के कोलुफ एंड एन स्कुपुस्की, जबकि मिक्स्ड डबल्स में एम पेविक और एल किसेनकॉक ने इसे जीत लिया है। तो इसमें से सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट मैं मानता हूँ मेंस सिंगल इन विंबलडन आपको यहाँ पे याद रखना है। सो स्टूडेंट, अभी तक अगर आप हमारे साथ जुड़े हुए हैं तो इस वीडियो को डेफिनेटली आप लाइक कीजिएगा और अपने जितने भी फ्रेंड्स हैं उनके साथ आप इसे शेयर कीजिए ताकि ये उन सभी को एग्जाम्स में हेल्प कर सके। एंड मैं आप सभी को अनाउंस करना चाहूँगा, हमारी तरफ से RIMC, RMS, Sainik school, Navodaya Vidyalaya जैसे अदर एंट्रेंस एग्जाम्स के लिए भी Online Classes अवेलेबल की जाती है। तो अगर आप हमारे साथ जुड़कर Online Classes के थ्रू प्रिपेयर करना चाहते हैं तो 7737653468 पर मुझसे कांटेक्ट कर सकते हैं। और ऐसे ही अपकमिंग वीडियोस की नोटिफिकेशन पाना चाहते हैं तो हमें सब्सक्राइब करके बेल आइकन डेफिनेटली प्रेस कीजिएगा। चलिए आगे बढ़ते हैं। अदर इंपॉर्टेंट फैक्ट्स की बात करें तो एशियन गेम्स की बात करूंगा, nineteenth edition of Asian games की। इस nineteenth edition of Asian game जो कि चाइना के होंगझोउ में ऑर्गेनाइज किया गया था, उसमें इंडिया ने टोटल 107 मेडल्स जीते हैं। अब सारे के सारे 107 मेडल्स को तो आप याद नहीं रख सकते हैं, लेकिन कुछ चीज़ें डेफिनेटली आपको याद रखनी चाहिए, वो मैं आपको अभी हाईलाइट करते जाऊंगा। यहाँ पे याद रखना है अमूल, आप सभी जानते हैं अमूल बटर जो बहुत ज़्यादा फेमस है, इन्होंने इंडिया के जो कॉन्टीजेंट है उन्हें होस्ट किया था, स्पॉन्सर किया था होंगझोउ के एशियन गेम्स 2023 में। एक चीज़ और याद रखना है, ये एशियन गेम्स 2022 है, लेकिन कोविड की वजह से पहले ही इसको पोस्टपोन कर दिया गया और 2023 में ऑर्गेनाइज किया गया था। तो कई बार आपको ये 2022 तो कई बार आपको 2023 देखने को मिलेगा, वहां पे आपको कंफ्यूज नहीं होना है। यहाँ पे इंडियन फ्लैग बियरर कौन थी, तो लवलीना बोरगोहान जो है वो इंडियन फ्लैग बियरर थी एंड इनके साथ हरमनप्रीत भी थी। तो हरमनप्रीत एंड लवलीना बोरगोहान जो हैं वो फ्लैग बियरर के रूप में देखने को आपको मिल गई। और यहाँ पे आपसे क्वेश्चन पूछूंगा कि हरमनप्रीत और लवलीना बोरगोहान किस स्पोर्ट्स से बिलोंग करती है, क्योंकि आपने ओलंपिक्स में भी इनका नाम कई बार सुना ही होगा, तो कमेंट सेक्शन में कमेंट करके बताइएगा।
अब जो इंपॉर्टेंट थिंग याद रखना है, देखो मैं सारे के सारे गोल्ड मेडल्स ही आपको बताऊंगा क्योंकि 107 मेडल्स तो आप याद नहीं रख सकते और गोल्ड में भी लिमिटेड बताने वाला हूं। तो 10 मीटर का एयर पिस्टल के टीम इवेंट में हमें गोल्ड मेडल मिला। नीरज चोपड़ा मोस्ट इंपॉर्टेंट, आप सभी जानते हैं जेवेलियन थ्रो में ओलंपिक मेडल लाने वाले प्लेयर थे, तो इन्होंने गोल्ड मेडल जीत लिया है, जबकि वुमेन में जैना ने सिल्वर मेडल जीता है। तो ये दोनों ही आपके लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। नेक्स्ट थिंग, इंडिया की जो हॉकी टीम है मेंस वाली, उन्होंने भी यहाँ पे गोल्ड मेडल जीत लिया है। ज्योति सुरेखा वेन्नम जो है उन्होंने गोल्ड मेडल जीता है आर्चरी में। इंडिया की वुमेन कबड्डी टीम ने गोल्ड मेडल जीत लिया है। इंडिया ने एशियन कप गेम्स में क्रिकेट में गोल्ड मेडल जीता, वो भी विदाउट बैटिंग। रीजन ये था कि वहां पे बहुत भयंकर बारिश आ गई थी और इंडिया का स्कोर अच्छा था, इस वजह से इंडिया को यहाँ पे गोल्ड मेडल दिया गया। और ये मोस्ट मोस्ट इम्पॉर्टेंट हो जाता है, मतलब ऐसा बहुत कम होता है कि आप बिना बैट किए ही जीत जाओ, तो वो हुआ है हमारे साथ। सात्विक साईराज और चिराग बहुत ज़्यादा न्यूज़ में रहे हैं, इंडिया के फर्स्ट एवर गोल्ड मेडलिस्ट हैं बैडमिंटन में, तो मोस्ट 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 इंपॉर्टेंट आप इन्हें याद रखेंगे। शिफ्ट कौर समरा ने शूटिंग में यहाँ पे गोल्ड मेडल अचीव किया। अब पूरे पेज में से अगर मैं हाईलाइट करूं कि क्या एटलीस्ट आपको याद होना चाहिए, तो नाइनटीन्थ एशियन गेम्स 2022 में होने वाला था, कोविड की वजह से इसको पोस्टपोन करके 2023 में ऑर्गेनाइज किया गया। नेक्स्ट थिंग, इंडिया ने इसके अंदर 107 मेडल अचीव किए। नेक्स्ट, कहां पे ऑर्गेनाइज हुआ, तो चाइना के होंगझोउ में इसे ऑर्गेनाइज किया गया था। इंडियन कॉन्टिजेंट को स्पॉन्सर करने वाले का नाम क्या है, अमूल है। एंड याद रखेंगे फ्लैग बियरर कौन थे, हरमनप्रीत एंड लवलीना बोरगोहान जो हैं वो यहाँ पे फ्लैग बियरर के रूप में जाने गए। इंडिया को जो मेडल्स मिले उनमें से भी इंपॉर्टेंट नीरज चोपड़ा एंड जैना को गोल्ड एंड सिल्वर मिला। इंडियन मेंस हॉकी टीम को गोल्ड मिला है। इंडियन क्रिकेट टीम जो थी वो बिना खेले ही जीत गई यहाँ पे। एंड सात्विक साईराज और चिराग की जो ड्यूओ टीम है वो फर्स्ट एवर गोल्ड मेडल लेकर आई है बैडमिंटन में। तो ये मोस्ट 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 इंपॉर्टेंट आपके लिए हो जाएगा। ऐसे ही बात करूं फोर्थ एशिया पैरा गेम्स से रिलेटेड, तो देखो पैरा गेम्स ऐसे गेम्स होते हैं जहां पे जो प्लेयर होते हैं वो दिव्यांग कैटेगरी में होते हैं या फिर आप डिसेबल कैटेगरी में उन्हें मान सकते हैं। उनसे रिलेटेड इवेंट यहाँ पे ऑर्गेनाइज किया जाता है और अगर आप इनको देखोगे तो कहीं से भी आपको ये दिव्यांग कैटेगरी में नहीं लगेंगे, आपको लगेगा ये आपसे बेहतर परफॉर्म करने वाले बंदे हैं। तो फोर्थ एशियन पैरा गेम्स की बात करें ये कहाँ पे ऑर्गेनाइज हुआ? हांगझोउ में ऑर्गेनाइज हुआ। कहाँ पे? चाइना में। अगेन 2022 का इवेंट है, लेकिन 2023 में इसे ऑर्गेनाइज किया गया था। हाई जंप के अंदर शैलेश कुमार को गोल्ड मेडल मिला, प्रणव शूरमा को गोल्ड मेडल मिला क्लब थ्रो में, निषाद कुमार को गोल्ड मेडल मिला मेंस हाई जंप में, दीप्ति जीवांजी को यहाँ पे गोल्ड मेडल मिलता है वुमेन के 400 मीटर टी ट्वेंटी इवेंट में, प्राची यादव को गोल्ड मेडल मिलता है पैरा कोन्स इवेंट में, आर्चर हैं शीतल देवी, इन्हें यहाँ पे गोल्ड मेडल मिलता है, सचिन सजे राव को यहाँ पे मेंस शॉट पुट में गोल्ड मेडल मिलता है, सिद्धार्थ बाबू को यहाँ पे राइफल शूटिंग में गोल्ड मेडल मिलता है। तो ये सारे मेडल्स आप यहाँ पे याद रखेंगे। नेक्स्ट इंपॉर्टेंट फैक्ट की तरफ अगर मैं बढ़ूं तो देखिए सऊदी अरेबिया जो है वो फीफा वर्ल्ड कप को 2034 में होस्ट करने वाला है। इंपॉर्टेंट, आपने देखा होगा हर बार आपके एग्जाम में अपकमिंग इवेंट को डेफिनेटली जो है वो पूछा जाता रहा है, तो ये एक अपकमिंग इवेंट जो है वो आपके लिए हेल्पफुल होने वाला है, तो इसे आप डेफिनेटली डेफिनेटली याद करेंगे। नेक्स्ट अगर मैं बात करूं, बांग्लादेश जो है वो ट्वेंटी फोर्थ एशियन आर्चरी चैंपियनशिप को 2025 में ऑर्गेनाइज करने वाला है। It is also important. Khelo India para games 2023 का लोगो एंड मैस्कॉट, ठीक है, जो नाम क्या है उज्ज्वला, उसे अनुराग ठाकुर जी ने इनॉग्रेट किया। ऐसे ही आईसीसी ने अपना मैस्कॉट जो है क्रिकेट वर्ल्ड कप के लिए ब्लेज एंड टोंक को यहाँ पे रखा था। तो आईसीसी वर्ल्ड कप अभी अभी आपने पढ़ा है, उसमें याद रखिएगा उसका मैस्कॉट ब्लेज एंड टोंक को बनाया गया था। ऐसे ही सचिन तेंदुलकर को, जिन्हें आप मास्टर ब्लास्टर के रूप में जानते हैं, इन्हें वनडे इंटरनेशनल वर्ल्ड कप का ग्लोबल एम्बेसडर के रूप में अपॉइंट किया गया। तो मोस्ट इंपॉर्टेंट हो गए ये सारे। नेक्स्ट थिंग देखेंगे, एशियन कप शूटिंग चैंपियनशिप में ऐश्वर्य प्रताप सिंह तोमर को गोल्ड मेडल मिला। एंड जो इंपॉर्टेंट है एंजिलो मैथ्यूज, ये फर्स्ट पर्सन बन गए हैं इंटरनेशनल क्रिकेट में जिन्हें टाइम आउट कर दिया गया। अब आप बोलोगे सर ये कौन सा आउट होने का मेथड है, आपने स्टंप सुना था, आपने हिट विकेट सुना था, आपने एलबीडब्ल्यू सुना था, आपने कैच सुना था, टाइम आउट क्या है? हर प्लेयर के पास एक पर्टिकुलर टाइम होता है कि किसी प्लेयर के आउट होने के इतने मिनट में आपको क्रीज पे पहुंच जाना है, लेकिन ये टाइम पे क्रीज पे नहीं पहुंच सके थे और उस वजह से इनको आउट डिक्लेयर कर दिया गया।
तो अपने आप में ये ऑड इवेंट हो जाता है जिस वजह से पूछे जाने की प्रोबेबिलिटी है। नेक्स्ट, इंडिया ने जापान को 4-0 से बीट किया in women's Asian championship trophy hockey cup में। तो इंडिया ये ट्रॉफी जीत गई है। इंडिया का स्पोर्ट्स भी है ये नेशनल स्पोर्ट्स, तो इंपॉर्टेंट है। दीपिका कुमारी ने दो गोल्ड मेडल लिए नेशनल गेम्स 2023 में। नेक्स्ट थिंग, आप सभी ने फार्मूला वन रेसिंग के बारे में तो सुना ही होगा। फार्मूला वन रेसिंग में एक ही बंदे का नाम याद करो आप, मैक्स वेरस्टेपन। इन्होंने ब्राजील का ग्रैंड प्रिक्स, लास वेगस का ग्रैंड प्रिक्स, अबू धाबी का ग्रैंड प्रिक्स जैसे लगातार लगातार टेन कॉन्जिक्यूटिव रेस को जीते हैं। ठीक है, तो अगर रेसिंग रिलेटेड कोई इवेंट आ जाता है तो मैक्स वेरस्टेपन आपके लिए इजी आंसर हो जाएगा। तो इन सभी को आप याद रखेंगे। नेक्स्ट बात करते हैं एमसी घे के बारे में, इंपॉर्टेंट रखिएगा, ये फर्स्ट ट्रांसजेंडर पर्सन है जो इंटरनेशनल क्रिकेट खेल रहे हैं। एमसी ग्रे मैकघे फर्स्ट ट्रांसजेंडर हैं जो इंटरनेशनल क्रिकेट खेल रहे हैं। अब कौन सी कंट्री से खेल रहे हैं वो आप कमेंट करके बताओ, इतने तो क्रिकेट का आपको शौक होगा ही। इंडिया ने पाकिस्तान को मेंस हॉकी में हरा दिया एशिया कप में, तो इंडिया हॉकी जीत चुकी है। आप सभी के एग्जाम में कई बार डुरंड कप पूछा जाता है कि भैया किससे रिलेटेड है, तो याद रखेंगे फुटबॉल से रिलेटेड है। और इस बार का जो डुरंड कप है वो मोहन बगान ने ईस्ट बंगाल को हराकर जीत लिया है, तो मोहन बगान डुरंड कप जीतने वाले बन गए हैं इस साल। इंडिया की तरफ से शूटर हैं एलावेनिल वलारिवा, इन्होंने गोल्ड मेडल जीता है आईएसएसएफ वर्ल्ड कप 2023 में। अदिति स्वामी फर्स्ट इंडियन बन चुकी है जिन्होंने इंडिविजुअली वर्ल्ड टाइटल जीत लिया है वर्ल्ड आर्चरी चैंपियनशिप में, जो मोस्ट इंपॉर्टेंट है। नेक्स्ट चेस रिलेटेड इवेंट की बात करें तो Magnus Carlsen chess world cup का फाइनल जीत चुके हैं, मतलब 2023 के विनर यही हैं। एच एस प्रणय ने ब्रॉन्ज मेडल जीता था वर्ल्ड चैंपियनशिप में। इंडिया ने ईरान को हराया और एशिया कबड्डी चैंपियनशिप जीत लिया जो कि बुसान में ऑर्गेनाइज किया गया था। नेक्स्ट हमारे जो ओलंपियन है नीरज चोपड़ा, इन्होंने लुसाने डायमंड लीग जीत लिया, ये भी इंपॉर्टेंट। इंडिया के मेन फुटबॉल टीम जो है उन्होंने सैफ अंडर 19 चैंपियनशिप को भी जीत लिया। तो इतने सारे साल भर में इवेंट होते हैं, उनमें से इम्पॉर्टेंट इम्पॉर्टेंट इवेंट यहाँ पे आपके लिए प्रेजेंट कर रहा हूँ, इन्हें आसानी से आप याद करेंगे। ऐसे ही राकेश एंड सरिता ने फर्स्ट गोल्ड मेडल जीता है पैरा आर्चरी टूर्नामेंट में।
Third Khelo India university games Varanasi में ऑर्गेनाइज हुए थे और पहले के सारे यूनिवर्सिटी गेम्स भी आपके एग्जाम में आए हैं। ऐसे ही भवानी देवी ने इतिहास रख दिया है, इंडियन फर्स्ट मेडल जीता है उन्होंने एशिया फेंसिंग चैंपियनशिप में। ठीक है, भवानी देवी पहले पूछा गया था किस स्पोर्ट से रिलेटेड है, तो फेंसिंग आपका आंसर था। तो ये फर्स्ट पर्सन है जिन्होंने एशिया फेंसिंग चैंपियनशिप में मेडल जीता हो। ऐसे ही सात्विक चिराग मेंस डबल में इंडोनेशिया ओपन जीत लिया इन्होंने। थर्टी सेवेंथ नेशनल गेम्स का मैस्कॉट जो था वो मोगा के रूप में यहाँ पे बताया गया आपको। रोहित शर्मा फर्स्ट बैट्समैन बन चुके हैं जिन्होंने 50 सिक्सेस लगाए हैं इन द वर्ल्ड कप. ठीक है, पहला बैट्समैन जिसने वर्ल्ड कप के इवेंट में 50 सिक्सेस लगाए हों यहाँ पे, तो वो आपके लिए इंपॉर्टेंट हो जाएगा। इसके बाद अगर हम लोग बात करें मोहम्मद शमी के बारे में, तो मोहम्मद शमी जो है वो फर्स्ट इंडियन बॉलर बन चुके हैं जिन्होंने 50 विकेट लिया वनडे इंटरनेशनल वर्ल्ड कप में। ऐसे ही अगर स्पोर्ट्स रिलेटेड अदर फैक्ट की मैं यहाँ पे बात करता हूं तो इसमें आपको याद रखना है शुभमन गिल के बारे में, जो फास्टेस्ट बैट्समैन बन चुके हैं जिन्होंने 2000 रन बनाए हैं वनडे इंटरनेशनल क्रिकेट के अंदर। तो ये सारे स्पोर्ट्स रिलेटेड इवेंट होंगे जिन्हें आपको डेफिनेटली याद करना है। सो स्टूडेंट, ये था हमारा आज का सेशन। आई होप आप सभी को इजीली समझ में आया हो। फिर भी अगर कोई डाउट या कोई क्वेरी है तो आप नीचे कमेंट सेक्शन में कमेंट कर सकते हैं। विद इन 24 आवर आपके सभी डाउट, सभी क्वेरीज का आपको रिस्पॉन्स किया जाएगा। आप वेरियस प्लेटफॉर्म पे हमें फॉलो कर सकते हैं जिनके लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में दिए गए हैं। एंड अगर आपको कोई भी डाउट, कोई भी क्वेरी है तो नीचे कमेंट सेक्शन में आप कमेंट कीजिए। विद इन 24 आवर्स आपके सभी डाउट, सभी क्वेरीज को रिस्पॉन्स किया जाएगा। एंड अगर आप हमारे साथ जुड़कर RIMC, RMS, Sainik school, Navodaya Vidyalaya जैसे वेरियस एंट्रेंस एग्जाम्स की प्रिपरेशन करना चाहते हैं तो 7737653468 पर आप मुझसे कांटेक्ट कर सकते हैं। So all the best for the exams. मिलते हैं आपको से अगले सेशन में, तब तक के लिए जय हिंद।